हेलो एवरीवन, तो मैं आज आप लोगों के लिए chemistry के बारे में बताने आया हूँ कि chemistry को कैसे करना है। chemistry भी एक मिस्ट्री हो जाती है बच्चों के लिए कि किस तरीके से करना है, क्या करना है, कौन से टॉपिक्स पढ़े, कहाँ से पढ़े। बहुत सारी चीज़ें हम पढ़ लेते हैं फिर बाद में याद नहीं रहता जैसे जैसे आगे आगे चैप्टर्स करते हैं। तो यार मैं इस वीडियो के अंदर आप लोगों को यही चीज़ें बताने वाला हूँ। प्लस आप लोगों को जो भी अपडेट्स आती हैं, लेटेस्ट अपडेट्स आती हैं या फिर कुछ कंटेंट चाहिए होता है, क्वेश्चन पेपर, इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, तो वो आप लोगों को मिल जाएगा TELEGRAM ग्रुप में, जो जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जिसके अंदर मैं बताने वाला हूँ कुछ स्टेप्स, कुछ सिंपल ट्रिक्स, स्ट्रेटजीज जिसके थ्रू आप chemistry बड़े आराम से कवर कर लोगे। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, मैं फटाफट से आप लोगों को बताता हूँ, जैसे कि मैंने physics एंड मैथ्स के बारे में ऑलरेडी वीडियोस अपलोड कर दिए हैं कि किस तरीके से इन सब्जेक्ट्स को किया जाता है। फाइव फाइव स्टेप्स में मैंने खत्म कर दिया चीज़ को। उन दोनों वीडियोस को देख लो, आप लोगों को बड़े आराम से पता लग जाएगा कि physics और मैथ्स को चाहे आप कोई सी भी क्लास में हो किस तरीके से कवर करना है। अब बात करते हैं chemistry. बच्चों chemistry को करने का तरीका थोड़ा डिफरेंट रहता है। कैसे बच्चों, chemistry के लिए एनसीईआरटी इज बाइबल। सबसे पहले आपको एनसीईआरटी करनी होगी, वर्ड टू वर्ड आपको लेसन को गो थ्रू करना होगा। बेस्ट तरीका यही होता है। अदरवाइज आप किसी भी कोचिंग वगैरह में जाते हो तो वहाँ के नोट्स आपको word to word go through करने होंगे एक बार जरूर। यस, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अब फर्स्ट स्टेप यही है, पहले क्या करोगे, या तो आप एनसीईआरटी या फिर जो भी आपके कोचिंग के नोट्स हैं जो भी है उनको word to word go through करोगे। स्टेप नंबर वन यही रहता है। Then step two, important points को आप हाईलाइट करोगे। पहला स्टेप आप पूरे नोट्स गो थ्रू करोगे, आप बुक गो थ्रू करोगे। देन सेकंड स्टेप होता है आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को क्या करोगे, आप अच्छे से हाईलाइट करोगे, राइट। अब ये चीजें आपने कर लिया, उसके बाद करोगे आप थर्ड स्टेप के अंदर, फटाफट से कंप्लीट करूंगा मैं इस वीडियो को। थर्ड स्टेप में क्या करोगे आप, एनसीईआरटी के क्वेश्चंस करोगे। यस बच्चों, एनसीईआरटी के क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है। एनसीईआरटी का आप chemistry में कुछ भी नहीं छोड़ सकते हो। यस, ये चीज आपको याद रखनी होगी। तो एनसीईआरटी के सॉल्व अनसॉल्व सारे क्वेश्चंस आप लोगों को करने होंगे। जैसे जैसे चैप्टर आगे पढ़ते जाओगे सॉल्व क्वेश्चंस होते चले जाएंगे, साथ के साथ करते जाना, फिर अनसॉल्व क्वेश्चंस करना, अच्छे से मार्क करते हुए चलना चीजों को। तो तीन स्टेप हो गए, जिसमें फर्स्ट आपको गो थ्रू करना होगा पूरा का पूरा अच्छे से वर्ड टू वर्ड, चाहे नोट्स चाहे एनसीईआरटी आपकी, या फिर सेकंड पार्ट जो सेकंड स्टेप है बेसिकली वो है आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को नोट करना। थर्ड आप एनसीईआरटी के क्वेश्चंस करते चले जाओगे। फोर्थ पॉइंट आता है आपके दोबारा से एक बार रिवीजन करोगे। यस बच्चों, यही मेन चीज है। अब आप करोगे दोबारा से एक बार रिवीजन किस चीज की, पूरी बुक दोबारा तो नहीं पढ़ोगे, इतना टाइम तो नहीं होगा आप लोगों के पास और ना ही करता है कोई। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बोले मैंने आप लोगों को, यस, जो हाईलाइट करोगे आप, अंडरलाइन करोगे, व्हाटएवर जो भी आपको ठीक लगता है वो पॉइंट्स, हाँ ये ये की पॉइंट्स हैं, वो करोगे, आपको पूरा चैप्टर रीड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फोर्थ स्टेप बच्चों यही है, आप इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को दोबारा जाके अच्छे से पढ़ोगे। यस, ये फोर्थ, ये आपका फोर्थ पॉइंट था। अब आपको पूरा चैप्टर अच्छे से आ जाएगा, हाँ इसके अंदर ये था, ये फॉर्मूला था, सारी फॉर्मूला शीट वगैरह साथ के साथ बना लो, जो कि फोर्थ स्टेप के अंदर ही आ जाएगा आपका। जब आप सारा रिकॉल करोगे फॉर्मूला शीट भी साथ के साथ बना लोगे अगर आपका कोई न्यूमेरिकल चैप्टर है, नहीं तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स नोट करोगे, चाहे आपकी ऑर्गेनिक है या इनऑर्गेनिक है। फिफ्थ स्टेप, हमेशा यही स्टेप रहेगा फिफ्थ तो हर एक में, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस कहीं से भी उठाओ जहां से आपको मिलते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उठाओ, बढ़िया से करने शुरू कर दो, आपको लगेगा केमिस्ट्री में कुछ था ही नहीं। सबसे इजीली हो जाती है बच्चों केमिस्ट्री, टू बी ऑनेस्ट। तो आई होप आप लोगों को वीडियो समझ आ गई होगी। शॉर्ट में मैंने खत्म करी है, पांच स्टेप्स थे जो कि आप लोगों को फॉलो करने आओ, ये पांच स्टेप ढंग से कर लोगे, आपकी केमिस्ट्री कोई नहीं रोक सकता, आप लोग बड़े आराम से केमिस्ट्री फोड़ के आओगे। ठीक है बच्चों, आपको बाकी जो भी वीडियोस चाहिए हो कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना, बाकी टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, वहाँ पे चैट्स वगैरह में भी आप मेरे को बताते हो, वहाँ पे मैं जल्दी से चीज़ों को देखता हूँ और उसी के अकॉर्डिंग वीडियोस बना भी रहा हूँ। So all the best from my side बच्चों, bye bye and take care.